ऐसी चंद प्रॉब्लम्स के बारे में आज हम बात करेंगे जिसकी वजह से पेयर ब्रीड नहीं करता। breeding season में भी ब्रीड नहीं आती है। हो सकता है कि जो आज मैं शेयर करने वाली हूँ उसमें से कोई एक प्रॉब्लम आपके birds के साथ भी हो, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप करके नहीं देखिएगा। वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आप देख रहे हैं Ks birds update, मेरा YouTube channel. Welcome back to my channel. Video अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करके जाइएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ। तो चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। देखिए, मैं आपको बताऊं कि कुछ ऐसी mistakes होती हैं जिसकी वजह से पेयर ब्रीड नहीं करता है, ठीक है। तो एक के बाद एक तकरीबन टेन mistakes ऐसी हैं जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। इसमें से कोई भी एक मिस्टेक जो है आपके birds के साथ हो सकती है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि अगर केज साइज़ छोटा है, जो कि अक्सर हम अमूमन जो है आपने सुना होगा कि छोटा केज जो है birds के लिए उसमें ब्रीड नहीं आती, तो ये बिल्कुल सही बात है कि अगर आपका पेयर कितना भी अच्छा हो, अगर आपने बहुत उसको कंजस्टेड जगह दी हुई है तो वो ब्रीड नहीं करेगा। यानी कि अगर आपने उसको इतनी कम जगह दी हुई है कि उसको सही से क्रॉस करने का, मीटिंग करने का भी जो है वो स्पेस नहीं मिल रहा, तो ब्रीड नहीं आएगी। तो रिंग नेक के लिए कम अज़ कम जो है वो डेढ़ बाई डेढ़ बाई तीन का केज साइज़ होना चाहिए, ठीक है। गैस के अलावा दो बाई तीन के केज में भी रिंग नेक ईजिली ब्रीड कर देता है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि देखिए, एक जगह से बार बार दूसरी जगह तब्दील करना breeding season में अमूमन क्या होता है कि छोटे केजेस होते हैं तो उसको कभी उठा के एक जगह रख दिया जाता है, कभी उठा के दूसरी जगह रख दिया जाता है, ठीक है। और बॉक्स की जगह मटकी लगा दी जाती है कि ताकि कभी भी जो है उठा के इसकी जगह चेंज कर दी जाए। तो ऐसे पेयर भी जो है ब्रीड नहीं करते, बार बार जगह चेंज होने की वजह से पेयर डिस्टर्ब होता है। इसके अलावा स्टिक का देखिए सही ना लगा हुआ होना, अब जैसे ये वाला पेयर आप देख रहे हैं, ठीक है, एक स्टिक जो है हमने इसकी लगाई हुई है थोड़ी ऊपर करके, जो कि बॉक्स की तरफ है, ताकि पेयर जो है आराम से स्टिक बॉक्स के अंदर चला जाए। अब दूसरी स्टिक जो लगी हुई है वो लगी हुई है केज के जो है काफ़ी जो है एक स्टिक से काफ़ी दूर लगी हुई है, ताकि जो है वो पेयर आराम से मीटिंग कर ले। तो एक स्टिक हमने थोड़ी ऊपर लगाई हुई है, साथ ही जो है दूसरी स्टिक हमने थोड़ी सी नीचे लगाई हुई है, ताकि पेयर को काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाए मीटिंग करने का। तो इसी तरीके से जो है स्टिक लगाई जाती है। इसके अलावा जोड़े की यानी फ़ीमेल की एज जो है वो ज़्यादा होना, अगर आपके पेयर की एज ज़्यादा है, स्पेशली फ़ीमेल की एज ज़्यादा है, तो वो एग्स लेइंग करने में प्रॉब्लम करती है, ठीक है। क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हम किसी सेटअप से उठा के लेकर आते हैं फ़ीमेल्स को, और सेटअप वाले तो अच्छी खासी ब्रीड यानी मेडिसिन्स वगैरह देख के एक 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 पेयर से जो है आप समझे तीन तीन कलर्स लेते हैं, ठीक है, क्योंकि उनको पेयर फिर आगे कर देने हैं, यानी कि उनको जो है मुस्तकिल पेयर्स नहीं रखने होते, जब तक वो यंग होते हैं तब तक ब्रीड ली जाती है, उसके बाद जब एज ज़्यादा हो जाती है तो वो आगे सेल कर दिए जाते हैं। तो ये चीज़ आप देख कर लें कि फ़ीमेल की एज जो है वो बहुत ज़्यादा ना हो कि जिसकी वजह से एग क्वांटिटी कम हो जाए या एग्स देना ही वो बंद कर दे, ठीक है। तो इस चीज़ का ख्याल रखना है। अच्छा, साथ ही जो है जो पेयर जो है काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर होते हैं, यानी बहुत ज़्यादा सुस्त हैं, एक ही स्टिक पे बैठे हुए हैं, ठीक है, बस सीड्स खाने के लिए जो है वो नीचे आते हैं, इसके बाद जो है एक ही स्टिक पे बैठते हैं, ऐसे पेयर भी कमज़ोरी की वजह से ब्रीड नहीं करते हैं। उनका प्रॉपर ख्याल रखा जाता है, प्रॉपर मल्टीविटामिन्स की मेडिसिन दी जाती है जो कि आउट ऑफ सीज़न में उनकी केयर की जाती है, फिर जब सीज़न आता है तब पेयर ब्रीड करता है।
अच्छा, साथ ही जो है एक ये प्रॉब्लम भी होती है, जैसे कि अभी हमने बात करी कि उम्र ज़्यादा होना, साथ ही जो है कम एज के पेयर्स भी ब्रीड नहीं करते, यानी कि अगर आपका पेयर अडल्ट नहीं हुआ तो वो ब्रीड कैसे करेगा। तो इसलिए आपको ये चीज़ कंफर्म होनी चाहिए कि आपका जो पेयर है वो अडल्ट है, ठीक है, मेल फीमेल कंफर्म है तभी हम ब्रीड के लिए डाल रहे हैं। ऐसा ना हो कि मेल फीमेल तो आपका कंफर्म है मगर वो अडल्ट ना हो, इसलिए आपके पास ब्रीड नहीं आ रही। तो मेल या फीमेल दोनों में से कोई भी अगर अडल्ट नहीं होगा तो आपके पास ब्रीड नहीं आएगी। साथ ही जो है ऐसी फ़ीमेल्स जो कि मेटिंग तो कर रही हैं मगर उसके बावजूद एग्स लेइंग नहीं कर रही, इस ऐसी फ़ीमेल्स के साथ ये प्रॉब्लम हो सकती है कि उनके चर्बी आ जाए। वैसे तो एग्जॉटिक birds में ये प्रॉब्लम कम होती है, छोटे birds जैसे कि Budgies वगैरह हो गए और दूसरे birds जो कि पूरा साल ब्रीड करते हैं, हम ब्रीड लेते रहते हैं, तो ऐसी फ़ीमेल्स को बार बार ब्रीड लेने की वजह से चर्बी आती है। मगर चूँकि रिंग नेक और अलेक्जेंड्राइन की फ़ीमेल की बात करें तो ऐसी फ़ीमेल में चर्बी जो है वो बहुत कम आती है, मगर बहरहाल चर्बी आ जाती है, ठीक है। ऐसी फ़ीमेल का प्रॉपर ट्रीटमेंट होता है। पहले हम मल्टीविटामिन्स देते हैं कि आखिर पेयर जो है वो मेटिंग तो कर रहा है मगर एग्स लेइंग क्यों नहीं कर रहा। तो मल्टीविटामिन्स देने के बावजूद भी अगर आपके पास ब्रीड नहीं आ रही और पेयर जो है प्रॉपर मीटिंग कर रहा है तो फिर फ़ीमेल में चर्बी आ सकती है, उसका ट्रीटमेंट किया जाता है, ठीक है। अच्छा, साथ ही जो है एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ कि जो मेल जो है स्टिक पे क्रॉस करते हैं, ठीक है, यानी फ़ीमेल हीट पर है। बहुत सारे मेरे पास ऐसी वीडियोस I हैं जो कि उसमें जो है वाज़ेह तौर पे पता चल रहा है कि फ़ीमेल जो है वो हीट पर है मगर मेल उसी के पास ही बैठा हुआ है, उसको जो है वो फीड भी करवा रहा है, पेयर बॉन्ड भी है, मगर वो साथ ही जो है स्टिक पे मेटिंग कर रहा है। ऐसे पेयर्स ब्रीड नहीं करते। ऐसी सूरत में मेल को फ़ौरन से चेंज कर देना चाहिए और फ़ीमेल के साथ जो है दूसरी जो है वो मेल लगाना चाहिए, ठीक है, तो आपके पास ब्रीड आ सकती है। साथ ही जो है एक और चीज़ मैं आपको बताऊं कि स्टिक जो है वो बिल्कुल सही लगी होनी चाहिए, यानी कि बहुत सारे लोग बहुत पतली स्टिक लगा देते हैं, जैसे कि रिंग नेक का तो देखें फिर भी थोड़ा बहुत जो है नॉर्मली चलता है, मगर अलेक्जेंड्राइन में जो है मोटी स्टिक लगाई जाती है क्योंकि उसका वेट अच्छा खासा होता है पेयर का, ठीक है, तो इस वजह से मोटी स्टिक लगाएं कि पेयर जो है कंफर्ट रहे, आराम से जो है वो क्रॉस कर सके। साथ ही जो है एक और चीज़ मैं आपको बताऊं कि स्टिक जो है वो प्रॉपर सही लगी हुई होनी चाहिए, यानी अगर आपने मोटी स्टिक भी लगाई है और वो अगर लूज़ हो रही है, कहीं से हिल रही है, तो भी मेटिंग सही से नहीं होती और अगर एग्स आ भी जाएँ तो वो अनफर्टाइल होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का जो है काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, वीडियो को एंड करते करते मैं साथ एक ही एक बात और बताऊं कि देखें बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बार बार जो है breeding season में केज की सफाई कर रहे होते हैं, ठीक है, यानी कि हर पूरी उनके जो है जालियाँ भी साफ़ कर रहे हैं, साथ ही केज को वॉश भी किया जा रहा है, बहुत प्रॉपर जो है वो एक तरह से समझ लें आपकी सफाई होती है। मगर जब पेयर आपका मेटिंग शुरू कर दे तो उस टाइम पे सिर्फ ट्रे साफ़ की जाती हैं, वो भी हफ्ते में सिर्फ एक दफ़ा, ठीक है, बार बार पेयर को डिस्टर्ब नहीं किया जाता है।
इसके अलावा जो है अगर आप जितनी सेपरेशन birds को देंगे, इसको जितना सेपरेट रखेंगे उतनी ही ज़्यादा अच्छी ब्रीड आएगी। अगर फीमेल एग्स लेइंग कर दे तो उस टाइम पे भी बार बार आप केज के पास ना जाएं, बार बार जो है ट्रे साफ़ करने, यानी डेली बेसिस पे जिसे कहना चाहिए कि हम ट्रे साफ़ नहीं करते हैं, हफ्ते में सिर्फ एक दफ़ा ही आप कोई भी दिन बना लें जो कि ट्रे की सफाई हो। इसके अलावा अदरवाइज़ सफाई नहीं की जाएगी, पेयर डिस्टर्ब होगा जिसकी वजह से वो मीटिंग जो है वो सही से नहीं कर पाएगा, मीटिंग रोक देगा। अगर फीमेल ने एक, एक या दो एग्स ले किए हुए तो मज़ीद वो एग लेइंग नहीं करेगी, सही है। तो इसलिए आपने इस चीज़ का हम कहते हैं कि प्राइवेसी दें, क्योंकि अगर पेयर बार बार फीमेल स्पेशली डिस्टर्ब हो रही है तो वो मज़ीद एग लेइंग नहीं करेगी, वो सिर्फ अपने दो ही एग लेइंग करेगी। उसके बाद जो है वो अपने आप को जो है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब महसूस करती है और बॉक्स में टाइम गुजारती है, मीटिंग के लिए बाहर नहीं आती है। तो इसलिए जब पेयर प्रॉपर मीटिंग शुरू करे तो बिल्कुल उसको सेपरेशन दें, सिर्फ सीड्स डालने के लिए आप केज के पास जाएँ, अदरवाइज़ उस केज के पास जो है आप बिल्कुल भी ना जाएँ, ठीक है। तो जितनी अच्छी पेयर को आप सेपरेशन देंगे उतनी अच्छी जो है ब्रीड आएगी। तो ये कुछ वजूहात थी जिसकी वजह से आपके पास ब्रीड नहीं आती है। अगर आपका पेयर मेल फीमेल कंफर्म है, पेयर अडल्ट है और ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आप फेस नहीं कर रहे जो कि मैंने अभी आपको बताई है, तो इंशाल्लाह breeding season में आपके पास बिल्कुल ब्रीड आएगी। आप पेयर को जो है breeding formula दें जो कि नेचुरल formula दें, ठीक है। कोई भी ऐसी मेडिसिन ना दें जिसके साइड इफेक्ट हो, हमेशा हर्बल और नेचुरल जो है वो breeding formula, formula देने की कोशिश करें। उम्मीद है मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ। मिलते हैं फिर इंशाल्लाह कोई ज़बरदस्त इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।